फूलों से बने हर्बल गुलाल से होली सबने खेली होगी, लेकिन छत्तीसगढ़ में इस बार गोबर के बने गुलाल से होली रंगीन होगी। देश में गोबर से गुलाल बनने का यह अभिनव प्रयोग पहली बार किया गया है। प्रदेश के दूरस्थ दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा जिले की साईं बाबा स्व सहायता समूह की महिलाएँ कृषि विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिकों के मार्गदर्शन में गोबर से गुलाल तैयार कर रही हैं। इससे पहले महिलाओं ने फूल सब्जियों से गुलाल तैयार किया था। प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा गौधन के माध्यम से आर्थिक समृद्धि की तैयार की गई राह से प्रेरित होकर महिलाओं ने गोबर से हर्बल गुलाल तैयार किया है, इस जिसे गोमय हर्बल गुलाल नाम दिया गया है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर के परिसर में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय किसान मेला में 12 मार्च को गोमय गुलाल लॉन्च किया है। गोमय गुलाल को छत्तीसगढ़ के अलग अलग जिलों में बिक्री के लिए भेजा जा रहा है। N M D C Bailadila Bechli collector परिसर दंतेवाड़ा रायपुर के इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में लगे स्टॉल में भी इसे बेचा जा रहा है। इसके साथ ही इसकी खरीदी ऑनलाइन भी की जा सकती है। कृषि विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर नारायण साहू ने बताया कि गोमय हर्बल गुलाल प्रसंस्कृति गोमय गोबर प्रसंस्कृति वर्मी कंपोस्ट और हल्दी चंदन चुकंदर कत्था अरारोट अपराजिता सिंदूरी मेहंदी तथा प्राकृतिक पदार्थों का हस्त निर्मित रंग संयोजन है। यह औषधीय गुणों से भरपूर है। यह एंटी रेडिएशन एंटी बैक्टीरियल गुणों से युक्त है। यह सुगंधित है और त्वचा को ठंडकता प्रदान करता है। बालों और त्वचा की धुलाई सफाई करता है। यह गुलाल पूर्णतः इको फ्रेंडली है और वुमेन्स फ्रेंडली है। यह महिलाओं के आय सृजन हेतु कम लागत में तैयार किया गया है, जो गौठान के शुद्ध गोबर से बनाया गया है। साईं बाबा स्व सहायता समूह में 20 महिलाएँ जुड़ी हैं। कृषि विज्ञान केंद्र में जुड़कर विभिन्न तरीके से गुलाल बनाने के साथ गोबर में से गुलाल बनाकर समूह की दीदियाँ काफ़ी उत्साहित हैं। समूह की शांति कश्यप, पूजा बघेल सहित अन्य महिलाओं ने बताया कि गोबर से गुलाल बनाने की जब बात आई तो उसने भी उत्साह होकर काम किया। डॉक्टर नारायण साहू ने बताया कि इससे महिलाओं को अच्छी आय प्राप्त हो रही है।